आज हम बनाएंगे गर्मियो का ग्लो गोस बेल का शर्बत जिसे हम वूड एपल की भी नाम से जानते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है चलिए बनाते हैं गर्मियो में बजार की फ्रूटी पीने से अच्छा है कि आप यह बेल का शर्बत जरूर राई करें इसके लिए यहां पर मैंने एक छोटा बेल का फल लिया हुआ है इसे हम इस तरीके से बेलन की मदद से अच्छे से चारो तरफ से क्रैक कर लेंगे इसे अच्छे से क्रैक कर लेने के बाद इसे अब हम बीच में से दो पार्ट में कर लेंगे दो पार्ट में हो जाने के बाद अब इसके अंदर का जो गूदा है उसे हम निकाल लेंगे पहले तो जो शेल में है उसको हम चमच की मदद से निकाल लेंगे इसे हम एक बाउल में ट्रांस्वा कर लेंगे पहले शेल वाले जितने भी हैं उनको हम अलग कर लेंगे फिर जो बीच का गूदा है उसको हम अलग से दूसरे बाउल में हम अलग करेंगे आप चाहें तो एक ही बाउल में भी अलग कर सकते हैं पर मुझे ये ज़्यादा असान लगता है, तो मैंने इस तरीके से किया है, अब इसमें हम करीब 2 कौप के करीब इसमें पानी डालेंगे, और जो इसके बीज हैं, उसे सावधानी से हम अच्छे से निकाल लेंगे, पानी इसमें ठंडा इस्तमाल करिएगा और इस तरीके से अब हम बीज को अलग कर लेंगे देखे इस तरीके का बीज इसके अंदर होता है जिसे हमें अलग कर लेना है अब इसमें से बीज निकाल लेने के बाद इसे हम ट्रांसफर कर लेंगे जो हमने शेल में से गूदर निकाले थे उस वाले बाउल में कि अब सभी को हम अच्छे से ठंडे पानी में मिक्स कर लेंगे करीब यहां पर हम आधा लिटर पानी लेंगे और उसमें हम इसे अच्छे से स्मैश करके मसल के और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ठंडे पानी में अब जो हमारा गूदा है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है अब इसमें हम 1 3rd cup चीनी आड़ करेंगे और इसे भी हम अच्छे से चीनी को डिजॉल होने तक हम मिक्स कर लेंगे मिक्स हो जाने के बाद इसे हम बड़ी छनी से छान लेंगे चनी से चानने के लिए इसलिए है क्योंकि जो इसके अंदर का रेशा है वो पीते समें मूँ में आएगा तो वो अच्छा नहीं लगता है तो इसे हम चनी से छान लेंगे गर्मियों में ये बहुती अच्छा ड्रिंक है और हमें ये बहुत ठंडग भी देता है अब इसे हम जग में ट्रांसफर कर लेंगे और आप इसे सर्व कर सकते हैं बर्फ डाल के इसे ठंडा ठंडा सर्व करें बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी ड्रिंक है यह आपको ये बेल के शर्बत की रेसिपी कैसी लगी मैं साथ जरूर शेयर करें अपना एक्स्पीरियन फॉर मोर वीडियो प्लीज लाइक सब्सक्राइब तो आ चैनल थैंक यू फॉर वाचिंग इमूस बेकर्स